हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ बबली, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने चैनल babli pandey kitchen में। Methi के पत्तों से बनने वाली Methi matar malai हो या फिर कौर Methi malai, आपने कई बार खाया होगा, बनाया भी होगा। लेकिन फ्रेंड्स, आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ वो एकदम अलग है, क्योंकि आज मैं लेके आई हूँ पनीर Methi matar malai की रेसिपी और बहुत ही लाजवाब है इसका स्वाद। इसके साथ पनीर का कॉम्बिनेशन आपको बहुत पसंद आएगा। तो एकदम आसान तरीके से बिना झंझट के इस रेसिपी को बना के आप इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकन भी दबाएँ, जिससे कि मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। Paneer methi matar malai बनाने के लिए यहाँ पे मैंने फ्रेश Methi का साग लिया है और इसके पत्तों को बस हमें लेना है। मोटा जो डंठल है उसे तोड़ के हटा देंगे। तीन चार बार साफ पानी से धो लिया है और ये लिया है मैंने डेढ़ सौ ग्राम। तो अब इसे हम कट कर लेंगे। तो इसे हम बारीक काटेंगे। इसको ऐसे पकड़ के बीच से पहले कट कर लें, उसके बाद इसे बारीक काट लें। फिर मैंने यहाँ पे एक पैन रखा है, इसमें हम डालेंगे टू टेबल स्पून कुकिंग ऑयल और इसमें हम पनीर को फ्राई करेंगे। तो पनीर मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम और ऐसे डाइस में कट कर लिया है। फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे हम हल्का सा भून लेंगे, ज़्यादा नहीं सेकना है, हल्का सा सौटे करना है। तो देखिए पनीर का कलर चेंज हो गया है, इसे हम निकाल लेते हैं। इतना फ्राई करने से पनीर का टेस्ट अच्छा आता है। एक बर्तन में इसे निकाल लें। बचे हुए ऑयल में हम डालेंगे एक कप फ्रेश मटर और इसमें हल्का सा नमक डालेंगे, दो चुटकी के बराबर, कि इसमें टेस्ट आ जाए। और इसे मिक्स करके हम तीन से चार मिनट के लिए मटर के कुक होने तक पका लेंगे। दो मिनट के लिए कवर कर देते हैं। तो दो मिनट के बाद ही आप देख सकते हैं मटर का कलर भी बहुत अच्छा आ गया है और ये सॉफ्ट हो चुके हैं। तो आप चाहें तो मटर को बॉईल करके भी डाल सकते हैं, लेकिन ऐसे अगर फ्राई करके डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसे हम निकाल लेते हैं। वापस उसी पैन में हम डालेंगे Methi के साग को जो हमने कट करके रखा था। तो इसे भी हम कढ़ाई में ही डाल के पका लेंगे। दो चुटकी नमक डाल लें और इसे भी हम तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे। बहुत जल्दी साग सॉफ्ट हो जाता है, तो एक बार मिक्स कर लें। फिर हम इसे दो मिनट के लिए कवर कर देंगे कि जल्दी से पक जाए। दो मिनट के बाद ही इसे हम चला के देख लेंगे। तो एक बार ऐसे चला लें। तो यहाँ पे साग भी पक चुका है, तो फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे भी हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे पनीर, मटर और Methi सब कुछ पक चुका है। वापस से पैन को साफ करके फिर से हम डालेंगे one and half tablespoon cooking oil. और अब इसमें हम ग्रेवी के लिए मसाला तैयार करेंगे। दो प्याज लिया है मीडियम साइज का, इसे रफली काट के पैन में डालेंगे। इसे हम एक बार मिक्स कर लें। और आठ से दस जवा लहसुन का लिया है मैंने, दो इंच अदरक और एक हरी मिर्च। हरी मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह से हम मिला लेंगे और सारी सब्जियों के कच्चापन ख़त्म होने तक हमें पका लेना है। यहाँ पे हम दो टमाटर भी ले लेंगे, ऐसे रफली कटा हुआ। टमाटर छोटा ही ले, नहीं तो बड़ा ले तो एक ले। और 10 से 12 पीस काजू का लेंगे, हाफ टी स्पून नमक डालेंगे कि जल्दी से टमाटर जो है सॉफ्ट हो जाए। सारी चीज़ों को मिक्स कर दें और इन्हें भी हम कवर करके सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। तो दो तीन मिनट तक मैंने कवर किया था और आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, सब कुछ पक गया है, कच्चापन भी ख़त्म हो गया है। तो बस हमें इतना ही पकाना है, फ्लेम को ऑफ कर देंगे और एक बर्तन में निकाल के इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद एक मिक्सी जार में डालेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी डाल के एकदम स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे पीस के। तो देखिए यहाँ पे ये हमारा ये जो प्याज और काजू का पेस्ट है बनके तैयार है। फिर से पैन को रखेंगे, इसमें हम डालेंगे one and half tablespoon cooking oil, साथ ही साथ एक चम्मच बटर डालेंगे। सिर्फ बटर में बना सकते हैं, लेकिन बटर डालने से जलने लगता है, इसलिए थोड़ा सा कुकिंग ऑयल भी डालेंगे। बटर जैसे मेल्ट हो जाएगा, हाफ टी स्पून डालें जीरा, एक इंच के बराबर दालचीनी, दो छोटी इलायची, चार लौंग और एक बड़ी इलायची जिसके बीज को निकाल के डालेंगे और सारे मसालों को भून लेंगे कि खुशबू आ जाए और ये जले ना। फ्लेम को एकदम लो रखेंगे यहाँ पे। अब डालेंगे कुछ मसाले, तो वन टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च, वन टीस्पून जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर। और इस ग्रेवी में हल्दी नहीं डालेंगे क्योंकि इसका कलर थोड़ा आ, ऐसा होना चाहिए, हल्का होना चाहिए, इसलिए। साथ ही साथ इसमें जो हमने पेस्ट बना के रखा था काजू और प्याज का, वो डालेंगे। मिक्सी में थोड़ा सा पानी डाल के मैंने निकाल लिया है। और अब मसालों के साथ अच्छी तरह से सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और इन्हें थोड़ा सा पका लेंगे जब तक कि ऑयल रिलीज ना हो जाए। कवर कर ले दो मिनट के लिए। तो दो मिनट के बाद ही आप देख सकते हैं इसमें ऊपर थोड़ा थोड़ा ऑयल दिखने लगा है। तो मसालों को अच्छी तरह से हम भून लेंगे। कोई भी ग्रेवी आप बना रहे हैं तो मसाले को एकदम अच्छे से भूनिएगा जिससे कि ऑयल अलग हो जाए और खुशबू आने लगे।
अब इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग पानी डालेंगे।
तो यहाँ पे हम डालेंगे हाफ कप के बराबर पानी।
इतना हमें ठीक रखना है। आधा कप के बराबर मैंने डाला और इसे हम मिला लेंगे।
तो ग्रेवी आप अपने पसंद से रख सकते हैं, थोड़ा गाढ़ा या फिर कम। यहाँ पे मैं नमक डाल रही हूँ हाफ टी स्पून के बराबर। फ्रेंड्स, नमक मैंने पहले भी डाला था, टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डालिएगा।
अब इसमें हम ये डालेंगे मटर और Methi.
इसमें नमक थोड़ा फीका ही अच्छा लगता है। साथ ही साथ डालेंगे Methi का साग और मटर और पनीर।
और सारी चीज़ों को हम यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। और ये सब्ज़ी बिना मलाई के तो एकदम अधूरी है तो यहाँ पे आधा कप डालेंगे फ्रेश क्रीम। तो घर में जो दूध का मलाई होता है वो भी आप डाल सकते हैं। वैसे मैंने यहाँ पे मार्केट वाला फ्रेश क्रीम डाला है, कोई भी आप डाल सकते हैं। तो अच्छे से मिला लेंगे और यहाँ पे बहुत ही अच्छा कलर दिख रहा है। हाफ टी स्पून डालें गरम मसाला और इसे भी मिक्स कर लेंगे। तो आपस में सबका जो फ्लेवर है वो एकदम मिक्स हो जाए, इसके लिए इसे हम दो मिनट कवर करके पका लेंगे और फ्लेम को लो टू मीडियम रखें। दो मिनट के बाद ही वाह, कवर हटाते ही बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। और ये लीजिए फ्रेंड्स, पनीर मेथी मटर मलाई बनके तैयार है। देख सकते हैं इसका टेक्सचर एकदम परफेक्ट आया है। तो मेथी मटर मलाई तो बहुत बार आपने बनाया भी होगा, खाया भी होगा। एक बार पनीर के साथ बनाइएगा, ये कॉम्बिनेशन आपको बहुत पसंद आएगा। बनाना भी इजी है, आपने देखा। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो लाइक और शेयर करिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करिए। Bye bye.